राजस्थान के भरतपुर जिले के मथुरा गेट थाना क्षेत्र में एक चंद्रभान नाम का व्यक्ति ने जल भराव की समस्या से परेशान होकर पानी की टंकी पर चढ़ गया। काफी देर पुलिसकर्मी व्यक्ति को टंकी से नीचे उतारने के लिए समझा बुझा रहे थे, लेकिन इसके बावजूद भी चंद्रभान नीचे नहीं उतरा। जब चंद्रभान पानी की टंकी से नहीं उतरा तो पुलिसकर्मियों ने चंद्रभान को बातों में उलझाकर रखा। तभी पीछे से एक सिविल डिफेंस का कर्मचारी टंकी पर चढ़ा और व्यक्ति को दबोच लिया। उसके बाद बाकी के सिविल डिफेंस के कर्मचारी टंकी पर चढ़े और व्यक्ति को टंकी से नीचे उतारा। पुलिस ने चंद्रभान को हिरासत में ले लिया है। जानकारी के अनुसार भरतपुर नगर निगम के वार्ड नंबर 12 में सड़कों पर बारिश और नाली का पानी भरा हुआ है, जिससे लोगों को आने और जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वार्ड के कई लोग इसकी शिकायत वार्ड नंबर 12 की पार्षद बबीता से कर चुके हैं। इसके अलावा दो दिन पहले वह कलेक्टर के नाम पर एक ज्ञापन भी दे चुकी हैं। नगर निगम में भी इसकी शिकायत कर चुके हैं, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हुआ, जिसे परेशान होकर आज चंद्रभान ने मथुरा गेट थाने के पास स्थित पानी की टंकी पर चढ़ने का फैसला लिया। चंद्रभान करीब एक बजकर तीस मिनट पर पानी की टंकी पर चढ़ा, जिसके बाद मौके पर तुरंत मथुरा गेट थाना पुलिस और सिविल डिफेंस की टीम पहुंच गई। पुलिसकर्मियों ने काफी देर तक चंद्रभान से टंकी से नीचे उतरने के लिए समझाने की कोशिश की, लेकिन चंद्रभान उनकी बातों में नहीं आया। जिसके बाद मथुरा गेट थाना के पुलिसकर्मी ने चंद्रभान को अपनी बातों में फंसाया, फिर ऊपर जाकर उसे पीछे से पकड़ लिया। चंद्रभान को पकड़ने के बाद तीन डिफेंस के कर्मचारी भी टंकी पर चढ़ गए और उसे सीढ़ियों से नीचे उतारा गया, जिसके बाद मथुरा गेट थाना पुलिस ने चंद्रभान को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने चंद्रभान को शांति भंग की धारा में गिरफ्तार कर लिया। पानी की टंकी पर चढ़े व्यक्ति चंद्रभान ने बताया कि हमारी कॉलोनी में काफी समय से जल भराव है, जैसे लोग परेशान हो रहे हैं। जल भराव की समस्या के समाधान के लिए कॉलोनी के लोगों ने मंत्री डॉक्टर सुभाष कर और नगर निगम के अधिकारियों से कई बार गुहार भी लगाई है, मगर कोई सुनने वाला नहीं है, इसलिए मजबूर होकर मैं पानी की टंकी पर चढ़ा। मथुरा गेट थाना के एसएसआई हरगोपाल ने बताया कि जल भराव की समस्या के चलते चंद्रभान नामक व्यक्ति पानी की टंकी पर चढ़ गया। उसे समझा बुझाकर नीचे उतारने की खूब कोशिश की गई, लेकिन वो नहीं उतरा, जिसके बाद डिफेंस के ऑफिसर ने टंकी पर चढ़ा और उसे नीचे उतारा और अभी चंद्रभान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और वो भी जेल में।